आज हम सीख रहे हैं कुछ मैथ ट्रिक यह ट्रिक बेसिकली स्क्वेर्स फाइंड करने की है यह एपलिकेबल होती है उन्ही नमबर्स पे जो 5 से एंड करते हैं जिनकी यूनिट डिजट 5 होती है इसके लिए दो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए फर्स्ट 5 का स्क्वेर्स दूसरा थो बेसिक कल्कुलेशन आपको थोड़ बहुत आने चाहिए तो स्टार्ट करते हैं पहला एक्जाम्पल हम ले रहे हैं नमबर 35 का नमबर 35 दो डिजिट से बनाएं 3 और 5 इसमें 5 का तो हम स्क्वेर करेंगे ताइस 25 और 3 को उसके नेक्स्ट नमबर ताइस सक्सीडिंग नमबर 4 से मल्टिप्लाय करेंगे 3 इंटो 4 इस 12 तो अवर आंसर इस 1225 कुछ एग्जम्पल्स ट्राय करते हैं फर्स ले रहे हैं 15 का स्क्वेर ना 5 स्क्वेर इस 25 और 1 इंटो 2 इस 2 तो आंसर इस 225 नेक्स इस 25 अगें 5 का स्क्वेर 25 अस इस और 2 इंटो सक्सीडिंग नमबर ताइस 3 तो 2 इंटो 3 इस 6 आंसर इस 625 9 x 10, 90, 90, 25 हाई करेंगे थोड़े 3 digits नंबर, स्क्वार्स फाइन करने के लिए 1st example is 105, again 5 का स्क्वार 25, and 10 x 11 is 110 so our answer is 11025 next is square of 195, again 5 का स्क्वार 25, and 19 into next number that is 20 so 3, 8, 0, 2, 5 then 305 का स्क्वार, again 5 का स्क्वार 25, and 30 into 31 is 6, 3, 0 so our answer is 6, 3, 0, 2, 5 and last example हाम ले रहे, 705 का स्क्वार, 5 का स्क्वार 25, and 70 into 71 is 4970 so our answer is 497025 यह method हम उनी numbers पर यूज कर सकते हैं, जिन numbers की multiplication easy हो, जिनकी multiplication आप mentally कर सकते हो अगर आप ऐसे numbers ट्राइ करो जिनकी multiplication भी आपको लिखके करनी पड़े, जिसे 70 into 71 मेंने किया है, 0 था तो easily काम हो गया, बट अगर दोनों two digits हो जाएंगे तो करना मुश्किल हो जाएगा, तो ऐसे questions पर यह method try करना है, का मतलब है अपना time waste करना, तो ऐसे numbers पर कभी भी यह method use नहीं होता है, जिनकी multiplication आपको लिखके करनी पड़े, verbally जितना हो पाए, उतना use करना है, सपोज मैं इस method से 635 का square point करना चाहरी हूं, 5 का square 25 में direct लिखतोंगी, बट 63 into 64 यह करने के लिए मुझे calculation करनी पड़ेगी, तो यहां हमारा time waste होगा, तो हमें कोशिश करनी है, easy questions पर जो direct हो जाएं, उन पर यह method try किया जाएं, ऐसी ही all tricks के लिए channel को subscribe करें, वीडियो को like करें अपने friends के साथ share करें, और मुझे बताएं कि आपको यह trick कैसी लगी, thanks for watching, good day